Hello everyone, welcome to another video of krypton tutorials. In this video, I am going to discuss about sum of series involving inverse trigonometric function. तो let's start this. Mostly इसमें दो टाइप से क्वेश्चंस बन सकता है। एक तो फर्स्ट पॉइंट ये है कि वो पूरा का पूरा सीरीज दे सकते हैं आपको और उस सीरीज का आपको जनरल टर्म लिखना है, फिर वहां से आप सम निकालेंगे। First type. Second type ये हो सकता है कि आपको जनरल टर्म ऑलरेडी गिवन है और उसका सम निकालना पड़े। इस पूरे टॉपिक में एक कंसेप्ट जो एक फॉर्मूला बोल सकते हो कि जो यूज होगा वो कुछ इस तरह से, tan inverse x minus y upon में one plus x y, x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero. ये फॉर्मूला है जो इस पूरे टॉपिक में यूज होगा। अब इससे पहले क्या होता है, अपने को ये फॉर्मूला पता होता है कि tan inverse x minus tan inverse y is equal to ये होता है। तो ये फॉर्मूला तो हम लोग बहुत ही सिंपल वे से अपन अप्लाई कर सकते हैं। बट इस टॉपिक में क्या होता है, टेन इनवर्स गिवन होता है, ये आपको गिवन होता है, यहाँ पे टेन इनवर्स के अंदर में कुछ गिवन होगा, कुछ इस तरह से यहाँ पे गिवन होगा, यहाँ पे कुछ पार्ट आपको गिवन होगा। इसके अंदर क्वेश्चन में सीरीज के अंदर टेन इनवर्स में भी आ सकता है, साइन इनवर्स में भी आ सकता है, कॉट इनवर्स में भी क्वेश्चन आ सकता है, कॉसेक इनवर्स में भी आ सकता है। तो आपको जिसमें भी गिवन हो, जहां भी जिसमें भी गिवन है, मान लो साइन इनवर्स में सीरीज गिवन है, किसी में भी गिवन है, आप सबको पहले टेन इनवर्स में कन्वर्ट करोगे। पहला चीज ध्यान रखना, सबको पहले टेन इनवर्स में कन्वर्ट करोगे, उसके बाद फॉर्मूला अपन हमेशा यही अप्लाई करेंगे। अब इसमें Thought Process क्या होता है उसको समझते हैं। तो जनरल टर्म तो सीरीज का लिख लोगे, तो वो टेन इनवर्स के टर्म में कुछ जनरल टर्म लिखोगे, तो टेन इनवर्स के अंदर में यहाँ पे कुछ ना कुछ आ जाएगा, यहाँ पे कुछ ना कुछ पार्ट आएगा। अब ये जो भी पार्ट आएगा उसको आपको कुछ इस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है। मतलब डिनोमिनेटर में सबसे पहले तो आपको वन ढूंढना है कि वन होना चाहिए, नहीं है तो ऐड और सब्ट्रैक्ट करो, और दो चीज का प्रोडक्ट होना चाहिए और उसी दोनों का सब्ट्रैक्शन न्यूमरेटर यहाँ भी होना चाहिए। अगर ऐसा लिखा है तो आप उसको लिख सकते हो, you can write this tan inverse x minus tan inverse y। अब इसमें कन्वर्ट होते ही ये अपना डिफरेंस मेथड के अकॉर्डिंग फिर सॉल्व होगा, जो V N method sequence series जो पढ़े हो उसके अकॉर्डिंग सॉल्व होगा, या फिर सिंपली पुट करते जाएंगे अपना अपन तो क्वेश्चन सॉल्व होगा इसमें। तो ओवरऑल मेनली इस पूरे वीडियो में अपने को चार एग्जाम्पल से, तीन चार एग्जाम्पल से सीखना यही है कि अपन ये कन्वर्ट कैसे कर रहे हैं, इसका Thought Process क्या है, उसको इम्प्रूव करना है इस वीडियो में अपने को। तो एट the end तुम्हें ये समझ में आना चाहिए कि इस चीज़ को अप्लाई कैसे कर रहे हैं, इस चीज़ के बारे में सोच कैसे रहे हैं। तो देखते हैं उसमें, तो एक एग्जाम्पल से अपन स्टार्ट करते हैं। तो एक फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, summation r is equal to one से n tan inverse one upon में one plus r square plus r, ये अपने को फाइंड कर। जैसे मैंने बोला था, या तो आपको सीरीज दिया जाएगा, इस तरह से लिख के दिया जाएगा, फिर आप उसका जनरल टर्म लिखोगे, उसके बाद ये फॉर्मूला के बारे में सोचोगे। इस क्वेश्चन में क्या है, डायरेक्ट अपने को जनरल टर्म लिखा गया है, अपने को डायरेक्ट ये चीज़ गिवन है। अब यहाँ से अपन इसको इसमें कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। तो देखना आप तरीका क्या है। तो जो भी आपका टी आर दे रखा है टेन इनवर्स वाला पार्ट, उसको बाहर कर लीजिए। पहले तो उस पर काम करना स्टार्ट करोगे कि इसको कैसे लिख सकते हैं। तो टेन इनवर्स वन अपॉन में, अब यहाँ पे ये फिक्स है कि डिनोमिनेटर में एक वन तो चाहिए ही चाहिए। यहाँ अच्छी बात है कि वन दे रखा है ऑलरेडी, तो एक वन यहाँ तो रह नहीं, तो वन को तो सबसे पहले लिख ही लो। अब यहाँ पे दो चीज़ है आपका, आर स्क्वायर प्लस are और ऊपर वन दे रखा है, मतलब ये जो पार्ट चल रहा है आपका, कौन सा पार्ट, ये आर स्क्वायर प्लस are, ये किसी दो चीज का प्रोडक्ट होगा, वन प्लस समथिंग। यहाँ पे जो भी समथिंग आएगा वो दो चीज का प्रोडक्ट होगा। मान लो लेमडा इंटू म्यू का प्रोडक्ट है, ऐसे दो चीज का प्रोडक्ट होगा, जब जिसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ऊपर वन आना चाहिए। तो यहाँ पे आपको सोचना इसी तरीके से कि इसको किन दो चीज का प्रोडक्ट लिखें ताकि डिफरेंस भी इसका वन के बराबर हो। तो यहाँ से अगर आप आर स्क्वायर प्लस are को यहाँ पे साइड में पकड़ो, और यहाँ से आपको इसमें तो बहुत सिंपली दिख रहा होगा, आर अगर कॉमन लोगे आर प्लस वन, और इसी दोनों को सब्ट्रैक्ट भी अगर करें तो वन बनेगा। तो फाइनली इस चीज को अपन इस चीज को ऐसे लिख सकते हैं, टेन इनवर्स वन अपॉन में वन प्लस are अगर कॉमन लेंगे आर प्लस वन, और इस वन को लिख सकते हैं अपन r plus one minus r. Finally ये बना। अब ये फॉर्मेट जो बन रहा है कुछ ऐसा बना, टेन इनवर्स एक्स माइनस, यहां से अगर चेक करो tan inverse x minus y upon में वन प्लस एक्स वाई, ये दो चीज़ का प्रोडक्ट है, उसी दोनों का डिफरेंस ऊपर है। तो आप इस चीज़ को लिख सकते हो tan inverse r plus one minus में tan inverse r. By using this formula we can convert this into into tan inverse r plus one minus tan inverse r. Now summation इनका करते हैं अपन, तो समेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऐसा चल रहा था question, summation r is equal to one से एन, इस पार्ट का समेशन चल रहा था और इसी पार्ट को अपन इसके बराबर लिख सकते हैं। तो now you can write this tan inverse r plus one minus tan inverse r. अब अगर आप इसको और जल्दी सॉल्व करना चाहते हो तो आपको डिफरेंस मेथड का, वीएन मेथड का कंसेप्ट और अच्छे से पता होना चाहिए। तो एक तो जनरल तरीका है जो हर एक क्वेश्चन में अपन अप्लाई करेंगे, वो कुछ इस तरह से जो अपन यहाँ पे कर रहे हैं। अब इसका मतलब आर के बदले अगर आप वन पुट कीजिए तो ये चल रहा आपका tan inverse two minus tan inverse one. अगर आर के बदले टू पुट कीजिएगा, आर के बदले टू पुट कर रहे हैं तो tan inverse three minus tan inverse two. R के बदले अगर थ्री पुट करोगे tan inverse four minus tan inverse three. And में अगर एन पुट कीजिएगा तो tan inverse n plus one minus tan inverse n. अब यहां से आपको दिख रहा होगा जब सबको ऐड करोगे तो ये कुछ इस तरह से पार्ट इसका एलिमिनेट होगा। किस तरह से ये पार्ट चल रहा है, ये टेन इनवर्स टू इसके साथ, टेन इनवर्स थ्री इस पार्ट के साथ, टेन इनवर्स फोर इस पार्ट के साथ, ये भी पार्ट कहीं ना कहीं यहाँ वाले के साथ रिमूव होगा। ये डॉट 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 चल रहा था आपका इसमें। और इस चीज़ का कंसेप्ट समेशन वगैरह में समझाया जाता है बच्चों को कि अगर फर्स्ट टर्म का राइट वाला बच रहा है तो लास्ट टर्म का लेफ्ट वाला बचेगा। तो फाइनली यहाँ से जो पार्ट आएगा अपना वो कुछ इस तरह का आएगा, tan inverse n plus one minus में टेन इनवर्स वन, ये आ गया आपका आंसर। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अगर इसी क्वेश्चन में r is equal to one से एन चल रहा था, इसी क्वेश्चन में वन से एन चल रहा था, अगर ये बोला जाता वन से इन्फिनिटी तक जा रहा है, अगर क्वेश्चन में रहता r is equal to one से इन्फिनिटी तक चल रहा है, तो अपन सॉल्व तब भी एन के लिए ही करेंगे, सॉल्व पूरा एन के लिए ही होगा, बस इसमें एंड में अब एन के बदले आप इन्फिनिटी भेज दो। ऐसा सोचो कि एन इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है, if अगर ऐसा होता तो। अगर एन इन्फिनिटी की तरफ गया तो टेन इनवर्स के अंदर में इन्फिनिटी हो गया, तो टेन इनवर्स के अंदर में अगर ये वाला पार्ट इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है तो now this will give you like pi by two, और tan inverse one is exactly equal to pi by four. Finally answer is pi by four. इसी पार्ट को अपन इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। इसी पार्ट को अपना क्वेश्चन यहां पे कन्वर्ट हो गया था, r is equal to one से n r plus one minus tan inverse r, यहां पे कन्वर्ट हो गया। अब Vn method के अकॉर्डिंग जो सीक्वेंस सीरीज में पढ़ते हैं हम लोग, तो summation r is equal to one से n, इस पार्ट को अगर अपन इस पार्ट को अगर अपन ने we are लिखा तो यहाँ r plus one है और इसको we are लिखा तो ये पार्ट आपका हो जाएगा we are minus one. दोनों के बीच में गैप चल रहा आपका वन का, तो आंसर फर्स्ट are के फर्स्ट वैल्यू से आएगी और लास्ट वैल्यू से आएगी, और इसमें ये वाली वैल्यू छोटी चल रही है तो यहां से जो सम होगा, ये वाली वैल्यू आपकी छोटी चल रही है तो उल्टा पुट करते थे अपन, मतलब ये n जो चलेगा आपका यहाँ पे आ जाएगा, वन जो चलेगा आपका यहाँ आएगा, तो इसको लिख सकते हैं अपन V n minus V naught. अब we are जो आपका है वो इसके बराबर चल रहा है, तो r के बदले अगर n चाहिए आपको, वी एन चाहिए अपने को, r के बदले यहाँ n रखेंगे तो फाइनली आएगा tan inverse n plus one. अब r के बदले आप जीरो रखना चाहते हो, यहाँ पे जीरो रखो यहाँ पे, तो फाइनली यहाँ पे जीरो आएगा क्योंकि we are मैंने इसके बराबर मान के चला था, तो माइनस में टेन इनवर्स, तो यहाँ से आंसर। अब ये चीज लिखने का फायदा ये है कि आप एक स्टेप से बच जाओगे। ये जो पार्ट अपने को काम करना पड़ रहा है, ये पार्ट जो कि हर एक क्वेश्चन में करना पड़ेगा, इससे अपन बच जाएंगे और ये चीज अपन डायरेक्ट लिख पाएंगे। फिर जिन भी बच्चों को इस we are और we are minus one में दिक्कत हो रहा हो, वो V N method of summation का पार्ट वन वीडियो देख सकते हैं। स्टार्टिंग के फिफ्टीन मिनट में ये सारा थ्योरी पार्ट इसका समझाया गया है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डालूंगा उसका, डाल दूंगा उसका, तो तुम वहां से भी चेक कर सकते हो। <clears throat> तो फाइनली इस पूरे में ये चल रहा था कि tan inverse x minus y upon one plus x y, और इस चीज पे काम करेंगे अपन। यहाँ पे पॉइंट ये था कि सीरीज भले ही किसी भी चीज में दे रखी हो, साइन इनवर्स में चल रहा हो पूरा का पूरा सीरीज, सबको कन्वर्ट करोगे टेन इनवर्स में और सब में यही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे।
एक और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये चल रहा है, two upon one square tan inverse two upon में two square plus tan inverse two upon में three square up to infinite. ये अपने को फाइंड करना है। तो यहाँ से आप जनरल टर्म पहले लिख सकते हो इसका। यहाँ पे सीरी, सीरीज दे रखा है तो पहले इसका जनरल टर्म लिखोगे क्वेश्चन का, तो दिख रहा होगा ये जो फर्स्ट टर्म चल रहा है वन का स्क्वायर, सेकेंड टर्म में टू का स्क्वायर, थर्ड टर्म में थ्री का स्क्वायर। तो अगर आप नेक्स्ट टर्म लिखने की कोशिश करो तो यहाँ से बनेगा टेन इनवर्स, डिनोमिनेटर में क्या आएगा भाई, फोर का square. In each term numerator this one is equal to two, यहाँ पे हर एक जगह टू चल रहा है, this is equal to two. तो अगर इस सीरीज का अपन जनरल टर्म लिखना स्टार्ट करें, T R, this will be equal to tan inverse two upon में आर स्क्वायर. जो भी आप टर्म लिखोगे उसकी वैल्यू यहाँ पे आएगी। अगर आप आर के बदले वन पुट करो तो T one is equal to two upon में वन का स्क्वायर। अगर आप आर के बदले यहाँ पे टू पुट करोगे तो T two is equal to tan inverse two upon में टू स्क्वायर। अब इसी का अपने को समेशन फाइंड करना है। R is equal to one से रखेंगे तो अपन एन तक ही, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, फाइंड तो करना ही है एन तक की। एंड में एन के बदले अपन इन्फिनिटी पुट करेंगे, टू अपॉन में आर स्क्वायर. जैसा मैंने चीजें समझा रखा है, इस पार्ट को आप, इस पार्ट पे आपको मेहनत करनी है। और ये जो काम चल रहा है अपना टेन इनवर्स, ये जो पार्ट चल रहा है टू अपॉन में आर स्क्वायर, काम इसी पे करनी है। डिनोमिनेटर में पहले तो वन चाहिए ही चाहिए, क्योंकि वन प्लस एक्स वाई होता है आपका, तो यहाँ पे वन प्लस कर दीजिए, क्योंकि इस क्वेश्चन में यहाँ डिनोमिनेटर में वन है नहीं, तो वन ऐड करोगे और वन अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये बना कुछ चीजें। अब ये जो पार्ट चल रहा है आपका, डिनोमिनेटर में वन चाहिए था तो हमने वन को सेट किया। अब ये जो पार्ट बना आपका आर स्क्वायर माइनस वन, ये किसी दो चीज का प्रोडक्ट होगा और उसी दोनों का सब्ट्रैक्शन ऊपर टू भी आना चाहिए। कुछ इस तरह से सेट करना अपने। Thought Process यही है क्वेश्चन में कि डिनोमिनेटर में वन तो चाहिए ही चाहिए, फॉर्मूले में वन है आपका, तो यहाँ पे वन था नहीं कुछ भी, तो मैंने वन ऐड किया और वन सब्ट्रैक्ट किया, वन ऐड कर दिया, वन प्लस, अब जो भी पार्ट बना उसको एक साथ पकड़ लो, तो ये जो पार्ट चल रहा है आपका, इसका प्रोडक्ट देखोगे कि ये किन दो चीज का प्रोडक्ट है कि उनका सब्ट्रैक्शन भी टू हो जाए। तो अगर आप आर स्क्वायर माइनस वन को साइड में पकड़ो और इस चीज को, इस चीज का दो फैक्टर सबको दिख रहा होगा, a plus b a minus b, और इसी को सब्ट्रैक्ट करेंगे अपन तो टू भी आ जाएगा कहीं ना कहीं, इसी चीज को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो। तो इस पार्ट को अपन सिंपली ऐसे लिख सकते हैं, टेन इनवर्स डिनोमिनेटर के अंदर वन प्लस दो चीज का product r plus one r minus one, ऊपर बना आपका आर प्लस वन माइनस में are minus one, subtract कीजिए टू बन रहा है। तो फाइनली इस चीज को अपन लिख सकते हैं tan inverse r plus one minus में tan inverse r minus one, इस तरह से अपन इसको लिख सकते हैं। तो फाइनली क्वेश्चन बना आपका summation r is equal to one से n, now this can be written as tan inverse r plus one minus में tan inverse r minus one. अब इसी चीज को अपन आगे देखते हैं, r is equal to one से n tan inverse r minus one. अब r के बदले अगर वन पुट करो तो यहां से बनेगा आपका tan inverse two minus tan inverse zero. R के बदले अगर आप टू पुट कीजिए tan inverse three minus tan inverse one. R के बदले अगर आप थ्री पुट कीजिए tan inverse four minus tan inverse two. अगर फोर पुट करें टेन फाइव, are के बदले फोर पुट किया था तो यहाँ थ्री आ जाएगा आपका, ये चलता जाएगा आपका। लास्ट में अपन एन पुट करेंगे, एन से पहले एक बार एन माइनस वन पुट करते हैं, टेन इनवर्स are के बदले n minus one, n minus one plus one, this is equal to n, n minus two. Last में एन पुट करोगे Tan inverse n plus one minus n put कर रहे हैं अपन एन माइनस वन, तो ये कुछ इस तरह से बना हुआ। अब अगर सीरीज को आप ऑब्जर्व करना स्टार्ट करो, सब सबको ऐड करोगे तो, तो कैसे क्या चल रहा है, तो ये जो पार्ट चल रहा है आपका, ये पार्ट इसके साथ रिमूव हो रहा है, टेन इनवर्स थ्री आपका इसके साथ जा रहा है, टेन इनवर्स फोर आपका यहाँ वाले के साथ जाएगा, टेन इनवर्स फोर आपका इसके नीचे वाले के साथ। अब हुआ क्या, ऊपर से अगर आप देखो तो दो लेफ्ट का टर्म बचा, तो नीचे से क्या होगा, दो राइट का टर्म बचेगा, तो कोई ना कोई पार्ट यहाँ से रिमूव होगा और इसके नीचे वाले के साथ ये रिमूव होगा। तो फाइनली जो यहाँ से सम बन रहा है अपना वो कुछ इस तरह से, tan inverse n plus n plus one minus में tan inverse zero plus tan inverse one, ये आपका आंसर चल रहा है। मगर मैंने क्वेश्चन में इन्फिनिटी बोल रखा था, अप टू इन्फिनिटी, तो एन तक तो अपन फाइंड करेंगे। Now n tending to infinity, as usual tan inverse infinity this is equal to pi by two, pi by two minus tan inverse zero is zero और tan inverse one is pi by four. तो finally pi minus pi by four is equal to three pi by four is answer. तो इस पार्ट का answer three pi by four होगा। अब इस चीज़ को अगर आप चाहो तो यहाँ पे we are वाले पार्ट से भी कन्वर्ट कर सकते हो इसको। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप Vn method of summation का इस चीज़ को अगर आप चाहो तो we are वाले पार्ट से भी सॉल्व कर सकते हो। इस काम ये काम करने से अगर आप बचना चाहते हो तो इस चीज़ को आप we are में कन्वर्ट कीजिएगा, फिर आप डायरेक्ट ये स्टेप लिख पाओगे। तो मैं सजेस्ट करूंगा जिन भी बच्चों को ये काम करना है, ये चीज़ सीखनी है, Vn method of summation part one का फर्स्ट फिफ्टीन मिनट देखें, सारा थ्योरी पार्ट उसमें समझाया गया है, आपको आराम से समझ में आएगी, फिर आप डायरेक्ट लिख पाएंगे, इस पे इतना मेहनत नहीं करना पड़ेगा। एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं। R is equal to one से infinity, tan inverse two r upon में आर की power four r square plus two, इसको फाइंड करना है अपने को। ये चल रहा है क्वेश्चन। वापस से Thought Process उसी टाइप का, यहाँ भी आपको टेन इनवर्स में ही दे रखा है, यही अगर साइन इनवर्स में होता तो पहले इसको टेन इनवर्स में अपन कन्वर्ट करते। यहाँ अच्छी बात है, यहाँ अच्छी बात है कि सीरीज आपका टेन इनवर्स में ही दे रखा है, तो आपको किसी भी मतलब साइन इनवर्स में रहता तो टेन इनवर्स में कन्वर्ट करना पड़ता, मगर यहाँ ऑलरेडी ये टेन इनवर्स में दे रखा है, तो आपको बस वो फॉर्मूले के बारे में सोचते रहना है कि tan inverse x minus y upon में वन प्लस एक्स वाई, ये फॉर्मेट कैसे भी लेके आनी है ताकि आप इसको लिख पाओ tan inverse x minus tan inverse y। अब यहाँ से काम करना स्टार्ट करते हैं, Thought Process डेवलप करना स्टार्ट करते हैं। टेन इनवर्स डिनोमिनेटर में वन तो यहाँ चाहिए ही चाहिए, यहाँ टू चल रहा है, इसको यूज करने के लिए वन प्लस बाकी यहाँ पे रख लेते हैं, ये चल रहा है आपका। अब ये जो इतना सा पार्ट बचा, ये जो पार्ट बचा आपका, काम इस पे करना स्टार्ट करेंगे कि इनका प्रोडक्ट आपको सोचना है कि इनका क्या प्रोडक्ट लिखें, किन दो चीज़ का प्रोडक्ट लिखें ताकि उनका डिफरेंस भी टू are हो जाए। तो अगर आप काम करना स्टार्ट करोगे तो आर की power four r square plus one, तो ये एक स्टैंडर्ड आइडेंटिटी है जिसका दो फैक्टर होता है आपका, जिसका दो फैक्टर होता है r square plus r plus one, और एक फैक्टर होता है आपका r square minus r plus one. कहाँ से आता है इसका बहुत सिंपल सा तरीका है। आप इस चीज़ को ऐसे लिखो, आर की power four r square plus one plus r square minus r square. तो ये जो पार्ट बना इतना सा इतना सा ये बना आपका आर की power four two r square plus one minus में r square. Now this is r square plus one का होल स्क्वायर माइनस में आर स्क्वायर. इस चीज को लिख सकते हैं अपन r square plus one plus r और r square plus one minus r. मैं सजेस्ट करूंगा कि ये जो चीज़ चल रहा है आपको, ये डायरेक्ट ये याद रखो, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर याद रखते हैं, जैसे क्लास टेंथ तक में नाइन्थ तक में ए प्लस बी का होल स्क्वायर इंपॉर्टेंट होता है, वैसे ही अब आगे जेई के जेई में आईआईटी के लिए ये सारा फैक्टर भी आपको याद होना चाहिए, ताकि आपको ये चीज़ देखते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि इसका दो फैक्टर भी चल रहा होगा। तो ऊपर आप फाइनली यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो r square r plus one minus में r square minus r plus one, finally ये बना। और यहाँ पे इस चीज़ को इस दोनों के प्रोडक्ट में लिखते हैं, फाइनली कुछ ऐसा बन रहा है ये टेन इनवर्स, ऊपर चलेगा आपका one plus r square plus r plus one और यहाँ पे बनेगा r square minus r plus one और इसी दोनों का सब्ट्रैक्शन।
तो फाइनली जो अपना क्वेश्चन चल रहा था summation r is equal to one से इन्फिनिटी, इस चीज़ को अपन लिख सकते हैं tan inverse r square plus r plus one minus में tan inverse r square minus r plus one. अब आपको आर के बदले ले जाके वैल्यू पुट करनी है, तो अगर आप वन पुट करोगे तो यहाँ से ये बनेगा आपका टेन इनवर्स। अगर आप वन पुट करते हो तो वन का स्क्वायर, तो ये बना आपका one plus one plus one, तो ये फाइनली थ्री बना, माइनस टेन इनवर्स। अगर आप वन पुट करते हो तो वन बना। अगर आप टू पुट करते हो यहाँ पे तो टू का square four plus two six plus one seven. यहाँ अगर टू पुट करते हो इसमें टू का square four minus two two plus one three. एक बार थ्री अगर पुट कर दें टेन इनवर्स थ्री का square nine plus three twelve plus one thirteen minus tan inverse three put करें, थ्री का square nine minus three six plus one seven. Last में अगर आप एन पुट करोगे, क्योंकि भले ही क्वेश्चन इन्फिनिटी दे रखा है मगर अपन सॉल्व तो एन के लिए ही करते हैं, तो tan inverse n square plus n plus one minus में यहाँ आएगा आपका tan inverse n square minus n plus one. Finally अगर ऑब्जर्व करना स्टार्ट करोगे तो यहाँ से ये पार्ट टेन इनवर्स थ्री आपका इसके साथ रिमूव होगा, ये पार्ट इसके साथ रिमूव हो रहा है, थर्टीन वाला पार्ट इसके साथ रिमूव हो रहा है, ये वाला पार्ट कहीं ना कहीं यहाँ से जाएगा। फाइनली जो पार्ट बचे बनेगा आपका tan inverse n square n plus one minus में टेन इनवर्स वन, ये फाइनली चल रहा है। एन अगर आपका इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है तो finally answer pi by two minus pi by four, answer is equal to pi by four. Question चल रहा आपका cot inverse one square plus three by four plus cot inverse two square plus three by four, three by four, ये पार्ट चल रहा है।
up to infinite, ये क्वेश्चन चल रहा है अपना। अब जैसा ये जो सीरीज चल रहा है आपका, ये सीरीज आपका कॉट इनवर्स में चल रहा है पूरा। तो ऐसा नहीं कि आप cot inverse x minus y वगैरह का कोई फॉर्मूला ढूंढ रहे हैं, सबको टेन इनवर्स में ही कन्वर्ट करना है। तो आप चाहो तो सबको टेन इनवर्स में कन्वर्ट करो, या फिर जन जनरल टर्म लिख लो कॉट इनवर्स में इस सीरीज का, जो कि कुछ इस तरह से होगा, उसको देखते हैं। तो अगला टर्म अगर अपन लिखने की प्रैक्टिस करें, अगला टर्म अगर देखें, फर्स्ट टर्म तो वन का स्क्वायर, सेकेंड टर्म टू का स्क्वायर, थर्ड टर्म थ्री का स्क्वायर, फोर्थ टर्म फोर का square plus three by four, this is equal to fourth term. तो rth term is equal to T R, that is equal to cot inverse first term one का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर। तो आरथ टर्म में क्या आ जाएगा भाई, आर का square, three by four is everywhere, तो थ्री बाई फोर ये आपका आरथ टर्म हो जाएगा। इस चीज को अगर अपन लिखें, ये कॉट इनवर्स हो गया पूरा आपका, कॉट इनवर्स में ये चल रहा है, मगर अपने को काम किस में करना होता है, टेन इनवर्स में। तो टेन इनवर्स में इस चीज को लिख सकते हैं। अब एक फॉर्मूला होता है I T F का, कहीं भी कॉट इनवर्स एक्स लिखा है, आप इस चीज को कन्वर्ट कर सकते हैं tan inverse one by x where x is greater than zero. X अगर पॉजिटिव है तो, अगर x negative होता है तो कुछ और होता है कन्वर्जन। ऐसा इसलिए क्योंकि x अगर पॉजिटिव है तो कॉट इनवर्स x भी फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, ये भी आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, तो कन्वर्ट हो जाएगा फिर ये। तो यहाँ से ये अंदर वाला ऑलरेडी पॉजिटिव ही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस चीज़ को अपन डायरेक्ट लिख सकते हैं टेन इनवर्स वन अपॉन में r square plus three by four. अब जैसा मैंने समझाया उसके अकॉर्डिंग कि डिनोमिनेटर में आपको चाहिए होता है वन, इस चीज़ को कन्वर्ट करेंगे अपने फॉर्मूला के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे अपने को चाहिए वन, वन अभी दिख नहीं रहा है, ऐड कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो one plus r square plus three by four minus one, ये मैंने सेट कर दिया। अब इस चीज़ को अगर लिखें अपन टेन इनवर्स वन अपॉन में one plus r square minus one by four. अब ये पार्ट बना अपना फाइनली। पहले मैंने वन को सेट कर दिया ताकि वन प्लस समथिंग बने। ये जो समथिंग चल रहा है आपका, ये चल रहा है आपका समथिंग। ये जो दो पार्ट बना उसको अलग कर लो। ये तो बहुत सिंपली दिख रहा होगा आपको, ये कुछ इस तरह से। इसको लिख सकते हैं अपन r plus one by two factor के according r minus one by two. इसी दोनों का डिफरेंस भी जो चल रहा होगा आपका वो वन के बराबर चल रहा होगा। तो इसको कुछ इस तरह से लिख सकते हो, टेन इनवर्स वन अपॉन में वन प्लस ये बना आपका r plus one by two, दूसरा पार्ट बना r minus one by two. यहाँ पे दोनों को अगर सब्ट्रैक्ट करो तो ये कुछ इस तरह से बनेगा। तो अब समेशन के अकॉर्डिंग अगर काम करना स्टार्ट करें तो ये चीज़ वैसे तो कन्वर्ट हो गया। पहले सीरीज कॉट इनवर्स में दे रखा था, जनरल टर्म मैंने कॉट इनवर्स में ही लिख लिया, फिर उस कॉट इनवर्स को टेन इनवर्स में कन्वर्ट किया क्योंकि फॉर्मूला अपना टेन इनवर्स में था। तो यहाँ से ये चीज़ अब फॉर्मूले में कन्वर्ट हो गया है। अब यहाँ से आप समेशन में पुट करेंगे अपन इसको, तो ये कुछ इस तरह से चलेगा। R is equal to one से एन तक tan inverse r plus one by two minus tan inverse r minus one by two. R के बदले अगर वन पुट करो तो one plus one by two, three by two, one by two. R के बदले अगर टू पुट करो थ्री बाई टू। Are के बदले अगर आप थ्री पुट करें, अगर एन पुट करें माइनस, ये चल रहा है आपका। वापस से आपको ऑब्जर्व करो, दिख रहा होगा, ऐड करोगे तो ये पार्ट इस तरह से रिमूव हो रहा है।
तो फाइनली जो यहाँ से वैल्यू आएगी आपका that is equal to tan inverse n plus one by two minus tan inverse one by two. Question में n आपका इन्फिनिटी ही चल रहा है, तो n approaches infinity. तो finally this is equal to pi by two minus tan inverse one by two, this is answer. तो इस पूरे पार्ट में सीरीज में फॉर्मूला स्टार्टिंग में एक ही था आपका, उसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग सारा पार्ट सॉल्व हुआ है। तो वो फॉर्मूला आपको समझ में आना चाहिए, और वो भी डायरेक्ट इसका प्रूफ वगैरह भी है, मगर किसी और वीडियो में अपन प्रूफ वगैरह डिस्कस करेंगे। यहाँ तो बस सिंपल सा ये फॉर्मूला है, बस ये Thought Process आपको हर एक क्वेश्चन से समझाया गया है कि सोचते कैसे, क्या तरीका है क्वेश्चन के लिए। डिनोमिनेटर में आपको वन रखना है, वन प्लस समथिंग, और उस दोनों का ही डिफरेंस न्यूमरेटर में रहना चाहिए। सीरीज भले ही किसी में भी दे रखा है, आपको कन्वर्ट उसको टेन इनवर्स में करना है, मतलब टी आर को टेन इनवर्स के फॉर्म में लेके आना है, कैसे भी टी आर होना चाहिए टेन इनवर्स के फॉर्म में, और फॉर्मूला ये अप्लाई करेंगे आपका। डायरेक्ट जनरल टर्म दे रखा है, अच्छी बात है। कभी सीरीज दे रखा है आपके पास, जैसे इसमें सीरीज चल रहा था टेन इनवर्स के टर्म में, तो टी आर को टेन इनवर्स के टर्म में लेके और फिर अपन आगे बढ़ेंगे। तो ये चार क्वेश्चन थे जिसमें कि आपको तरीका बताया गया सोचते कैसे हैं। और ये जो समेशन वाला पार्ट चल रहा है, इसके लिए आप वी एन वाला मेथड आप देख सकते हो, एक वीडियो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वो भी आप लिंक से देख सकते हो। तो आपको ये भी काम नहीं करना पड़ेगा, आप उसको भी डायरेक्ट लिख पाओगे। तो ये आपका क्वेश्चन है चार। Cosec inverse root five, cosec inverse under root sixty five, cosec inverse under root three twenty five up to infinite तक, ये सम फाइंड करना आपको। सेकेंड है the sum to infinite terms of the series cot inverse two square plus one by two, two cube plus one upon में two square, two cube plus one upon में two square, cot inverse two की पावर फोर प्लस वन अपॉन में two cube. Third one is summation r is equal to one से infinity tan inverse two r upon में one minus r square plus r की पावर फोर। तो these are three questions. If you want to improve your concept or logic, then try these questions by own. जो भी आपका आंसर है आप कमेंट कर सकते हो answer. If you feel it useful then please like the video, share with your friends, subscribe the channel and hit the bell icon for instant notification. Thank you very much.